हेलो दोस्तों देंग में आपका स्वागते और आज आप सभी लोगों के लिए एक कमाल का वीडियो लेके आ गया हूँ हमेशे की तरह जहां पर दोस्तों मैं आपको आइवेस 14 का फॉर्स्ट लुक और हैंड सॉन देने वाला हूँ येस मैंने अपने iPhone SE 2020 में इसको अपडेट कर दिया हूँ और इसमें जो भी टॉफ फीचर से उसके बारे में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ वैसे दोस्तों बात ये ना कि मैंको जो टॉल बोल करना था वो तो मैंने अभी कर दिया अभी थोड़ा अच्छी बात करते हैं देखते हैं कि इसमें आपको क्या अच्छी चीज़े मिलती है देगे Apple दोस्तों मैं expensive रहता है इसलिए performing करता हूँ लेकिन अगर optimization की बात आती ह तो Apple का कोई हाथ नहीं पकड़ सकता है चाहे फिर वो उसका software हो फिर उसके camera में optimization हो फिर चाहे उनका processor हो इन चीज़ों में Apple सबसे टॉप है और वो मैं पहले भी बोलता था और आगी भी बोलूँगा हाँ बस महंगा होता है और कुछ उल्टी-पुल्टी हरकत होती है तो मै थोड़ा ट्रॉल कर लेता हूँ सिर्फ एपल ही नहीं सबको करता हूँ मिरे आदते उससे पहले दोस्तों iOS 14 की मैं आपको compatible list यहाँ पर स्क्रीन पर दिखा रहा आप देख लिजिए यह सारे जो फोन से Apple के उनमें आपको iOS 14 मिलेंगा जारे देखते देखते iOS 14 में क्या दो user interface है जो icon से इसको पूरा उन्होंने redesign किया है तो थोड़ा different लगता है अगर आप उसको iOS 13 से compare करते और wallpapers की बात करेंगे दोस्तों तो थोड़े नए wallpapers भी उन्होंने यहाँ पर add कर दिए जैसे कि यह वाला जो मैं use कर रहा हूँ यह stock है ऐसे थोड़े बहुत और भी आपको नए wallpapers मिल जाते हैं उसके बाद अगर आपने notice किया रहेगा दोस्तों तो आपको home screen पर बड़े-बड़े यहाँ पर widgets दिख रहे हैं जो मैंने यहाँ पर set किया हूँ आप इस तरीकी से widgets यहाँ पर अभी apps की बीच में home screen के अंदर यहाँ पर लगा सकते हैं और यह set करने के लिए बहुत है simple procedure है आपको सिफ यहाँ पर press and hold करना है खाली space में और उपर देखेंगे आपको एक नया अभी plus sign दिखता है मैं इसको tap करता हूँ तो यह देखेंगे widget वाला section open कर देंगा और उपर देखेंगे most popular widgets यहाँ पर आपको दिखा रहा है और उसके नीचे दाला हूँ तो ऐसे widgets जोस्तों बड़े-बड़े आप home screen पर लगा सकते है जो देखने में थोड़ा cool लगता है और थोड़े और भी better information आपको provide करेगा उसके बाद दोस्तों आता है यहाँ पर app library पहली बार दोस्तों iOS 14 में अब सारे जो app से वो अपने हिसाब से categorize होईगे और उसको पहले आपको activate करने के लिए home screen में जाना है और app library only वाले option को set करना है फिर उसके बाद home screen पर एकदम corner में आके मतलब right से आप देखेंगे इस तरह किसे में swipe करता हूँ तो app library का section आ जाता है यह देखेंगे दोस्तों सारे apps को उन्होंने पहले से ही categorize करती है तो इस instantly added यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर इस तरीकी से वो सब कुछ आपको categorize करकी देता है और अगर मैं नीचे से इस तरीकी से swipe करता हूँ तो आप देखेंगे पूरी app के आपको यहाँ पर list भी जो दिखाई दे रहे है तो इस तरीकी से दोस्तों app library काम करता है ज जैसे कि वो सिर्फ 10 MB की size का होगा या उससे कम होगा और अगर आपको कि emergency हो जाता है तो आपको पूरा app download करने की ज़रूत नहीं है आप उसका app clip इस्तमाल कर सकते हैं और example QR code से अगर emergency में scan करना हो या अगर आपको payment करना हो तो app clip का आप इस्तमाल कर लेजिए जो बहुत ही क उन्होंने इसको तरह makeup लगा के चमका दिया है और अब दोस्तों Siri full screen काम नहीं करता है आप उसको किसी app के बीच में भी आसानी से अच्छे तरीकी से इस्तेमाल कर सकेंगे for example अगर मैं maps में यहाँ पर open करता हूँ और यहाँ पर मैं press and hold करता हूँ तो उपर नोटिफिकेशन आजएगा देखना है हाँ पर इस तरीकी से दोस्तों Siri को नहीं डिजाइन किया साथ में Siri को नहीं बहुत इंप्रूट किया है तो आपको बहुत सारे languages का support मिलेगा इंडिया में भी काफे सारे regional language का support मिलेगा साथ में audio to text वाला feature भी है दोस्तों मैं बात करूँगा और Siri उसको text में convert करके forward कर देगा और ऐसे बहुत सारे improved features आपको Siri में मिलेगे तो इस तरीके से आप Siri का अच्छे से फाइदा यहाँ पर उठा सकेंगे उसके बाद दोस्तों control center की बात करेंगे तो यहाँ पर भी थोड़े बहुत changes उन्हों ने किये जैसे कि Android में हम notification panel बोलते है यहाँ पर control center होता है यह देखेंगे इस तरीके से नीचे से मैं swipe करता open home तो यहाँ पर जो भी आपके पास चीज़े जो आपने connect किया है accessories वगरा जो भी है वो आपको यहाँ पर control center में जो वो दिखाई देगा जो इस तरीके से आप one tap में उनका इस्तेमाल कर सकेंगे जो बहुत ही useful और handy है तो इस तरीके से control center को उन्होंने improve किया है और थोड़ी update कर सकेंगे हाला कि कुछ समद नहीं आ रहा है लेगिन फिर भी इस तरीके का आपको मौका मिल जाता है और अगर यहाँ पर मैं single tap करता हूँ तो आपको जो home screen है वो पूरा इस तरीके से split mode में दिखाई देगा फिर आप चाहिए तो pages को hide कर सकते जो आपको चाहिए वो रख search वगरा दाल दिया तो apps के साथ में आप globally भी website पे जो चाहिए वो यहाँ पर search कर सकेंगे तो यह चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है और साथ में वैसे दोस्तों आपको picture in picture mode मोड भी मिलता है यह android वाले तो 34 से इसका स्थमाल कर रहे है लेगिन जेनरल में दे जाता है मैसेजिस के बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको आप वो पिन करने वाला option देता है देखेंगे यहाँ पर अगर मैं टैप करता हूँ तो इस तरीके से आप देखेंगे edit pins का यहाँ पर मुझे option दे रहा है तो अभी फिलाल के लिए तो को messages है नहीं तो इसक तरीकी की चीज़े आपको यहाँ पर मिलती है और साथ में दोस्तों अगर मैं मीमोजी की बात करता हूँ तो एपल ने यहाँ पर इसमें वैसे थोड़ी बहुत improvements करिए थोड़े नए hair styles थोड़े नए look और अभी थोड़ा age को भी उन्होंने improved किया तो इस तरीके से देखें तो cycling वाला भी feature यहाँ पर दोने दाल दिया है देखेंगे cycling काफी time से चल रहा लेकिन फिर भी यहाँ पर उन्होंने इस तरीके से यह add किया है अब बात यह दोस्तों कि अभी फिलाल के लिए cycling वाला route नहीं दिखा रहा है क्योंकि मुझे जहाँ जाना है वहाँ पर ज़रू कर सकते हैं लेकिन फिलाल के लिए हिंदी नहीं है और नहीं इंडियन को रीजिनल लैंग्विज है तो वह आपको शायद इंडिया में जब आएगा तो officially आपको मिल जाएगा तो इस तरह की से देखेंगे हाँ आर्यू तो इस तरह की सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह आप सब्सक्राइब की प्राइविसी रिपोर्ट्स आपको मिलती है तो आप वह भी अपने हिसाब से एकसेस कर सकेंगे तो थोड़ा और बेटर करते हैं और प्लस दोस्तों थोड़ा इंटरफेस चेंज किया और इसको भी उन्होंने काफी फास्ट कर दिया है अभी फिलाल के ल मेरे फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूँ तो मजाग मस्ती के अलावा ओनेसली कहता हूँ दोस्तों एपल के जो सॉफ्टेस होते हैं जो अप्टिमाशन होता है वो एकदम टॉप लेवल का है मैं बोलूँगा यह सबसे किंग है उसके बाद बाकी एंड्रोइड और दूसर अगर आपको वह सारे फीचर्स मिल रहे तो फिर तो हो गया क्या एंड्रोइड दोस्तों आपको बदा है इतने फीचर्स मिलते थे जो आईवेस में नहीं मिलता था इसलिए ज्यादा तर शायद लोग एंड्रोइड पर स्टिक करते थे तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्योंकि इसका जो security है इसका जो smooth नैसे जो experience है वो totally आपको different मिलता है तो जो first impression है वो एकदम जबरदस थे बस एक चीज़ आपको बताना बोल गया कि जो भी app आप यूस करते है अगर उसने आपका mic या camera इस्तमाल किया तो उपर एक indicator आजएगा iOS 14 में इससे पता चलेगा कि वो app आपके mic का और camera का पीछे से इस्तमाल कर रहा है तो security टॉप होती Apple की यह चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखने है anyways दोस्तों इतना ही इस वीडियो में आपको कुछ कहना है वो आप मुझे comment करके बता सकते हैं मिलते आप से एक लिवड़ों में ग्रेवडों के इसके मिल अबरा के तरी एक लिवड़ों